दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं वुमेन्स वर्ल्ड कप का जो पांचवा मैच होगा श्रीलंका वर्सेस बांग्लादेश के बीच, इसके बारे में। तो देखिए, ध्यान से पूरा वीडियो देखना, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको समझ में आएगी कि कैसी आपको टीम रखनी है जो आपको विन करवा दे। साथ ही आपका इन्वेस्टमेंट, आपके ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स और मैच की डिटेल्स जो नॉर्मल है वो तो मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले जो यूजर्स ऐसे हैं जो टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े लेकिन वीडियो को देख रहे हैं, तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाए। और रीज़न बहुत ही सिंपल है, जो मैच आपकी वीडियो देख रहे हो ना, इसकी फाइनल जो टीम होगी वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आएगी। और आप सबको मालूम है कि 90% मैचेस डिपेंड ही टॉस के ऊपर होते हैं। और स्टार्टिंग के तीन वुमेन्स के मैचेस में जो भी बंदे हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए हैं उनको भी मालूम होगा कि जो टीम मैंने आपको टेलीग्राम पे शेयर की उन्हीं टीम्स के साथ 15 लाख रुपए मैंने विन भी किए हैं। और ये आज का सेकंड मैच भी होगा। अभी तो इंडिया और पाकिस्तान का मैच है, उसमें भी जम के विन करना है। तो ध्यान रखना, जो वीडियो देख रहे हैं वो टेलीग्राम से ज्वाइन जरूर हो जाए। नाउ गाइज, अब हम स्टार्ट करते हैं मैच की जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स होगी उसी के बारे में। तो ये जो है ना, इसी ग्राउंड पे सेकंड मैच होगा। इस मतलब वैसे तो वुमेन्स वर्ल्ड कप का इस ग्राउंड पे ये तीसरा मैच है। सबसे पहला पॉइंट ये कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच यही होगा, तो आपको उस मैच पे ध्यान रखना है कि हो क्या रहा है, कि भाई अच्छी बैटिंग हो रही है, अच्छी बॉलिंग हो रही है, और बॉलिंग में फास्ट बॉलर अच्छा कर रहे हैं या स्पिन बॉलर अच्छा कर रहे हैं, और कब कर रहे हैं, यानी कि फर्स्ट इनिंग में, सेकेंड इनिंग में, उसी के अकॉर्डिंग, क्योंकि मैच उसी ग्राउंड पे है तो मोस्ट लाइकली वही चीज़ आपको सेकंड मैच में देखने को मिलनी चाहिए। बाकी अगर मैं नॉर्मली बोलूँ, यहाँ पे एक मैच हुआ था जो कि श्रीलंका और साउथ अफ्रीका का था, जिसमें श्रीलंका टीम जीती थी और श्रीलंका ने ये प्रूव भी किया कि भाई हम भी जीत सकते हैं। तो उस मैच की अगर मैं बात करता हूँ, उस मैच में ज़्यादा स्कोर हुआ नहीं था, बैलेंस विकेट था 130 140, जो कि एवरेज स्कोर यहाँ पे वही चीज़ मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। Toss winner team most likely batting करने का फैसला लेगी, बिकॉज छः मैचेस यहाँ पे हुए हैं अभी फिलहाल में। इंडिया और पाकिस्तान का इग्नोर करना क्योंकि वो होगा। उन छः मैचेस में बैटिंग फर्स्ट चार मैच जीती है, बॉलिंग फर्स्ट दो मैच जीती है, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा मैचेस है। तो आप समझ गए होंगे कि क्यों वो बैटिंग करना चाहेंगी। वेन्यू पे जो यहाँ पे मैचेस खेले गए, मतलब इस वेन्यू पे रिसेंट के चार मैचेस हैं जिसमें आप लोग देख सकते हो, ए, मतलब एक ही है रिसेंट का, तो बाकी तीन तो बहुत ही पुराने हैं। तो उसमें अगर आप देखोगे, मतलब मेनली यहाँ पे जो देखने वाली चीज़ है ना, वो ये कि स्कोर देखिए, मैक्सिमम मैचेस में आपको एक मैच जरूर ऐसा है इंडिया का, इंडिया तो वैसे भी स्ट्रॉन्ग टीम है जिसमें 150 प्लस स्कोर गया, बाकी फर्स्ट इनिंग ले लो, सेकंड इनिंग ले लो, सब में आपको एक सौ बीस, एक सौ तीस, मैक्सिमम एक सौ पचास से नीचे ही दिखा है। तो एक्सपेक्टेड चीज़ यही है कि 130 140 एवरेज स्कोर होगा। साथ ही में फास्ट बॉलर स्पिन बॉलर दोनों इंपॉर्टेंट होंगे। फास्ट बॉलर फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट होंगे और स्पिन बॉलर सेकंड इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ये एक नॉर्मल चीज़ है। और ये यहाँ पे जो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, जो छः मैचेस में चार बैटिंग फर्स्ट, दो बॉलिंग फर्स्ट।
यहाँ हम बात करते हैं टीम की प्रोबेबल इलेवन की, वहीं पे चार चार ओवर कौन करेगा उनके बारे में। मुर्शिदा खातून, शारमीन अख्तर दोनों प्लेयर आपको ओपनिंग करती हुई नजर आएंगी। और अगर मैं नॉर्मली बोलूँ ना, मुर्शिदा खातून मतलब ऐसी प्लेयर है जो मतलब तेज़ी के साथ रन स्कोर करेगी, या तो बहुत अच्छा स्कोर या बिल्कुल वेस्ट पिक, ठीक है। तो शारमीन अख्तर ये थोड़ा स्लो खेल के अच्छी इनिंग दे सकती है। शमीमा सुल्ताना ये इनकी मतलब मैं बोल सकता हूँ बैटिंग में स्पेशली मतलब अच्छी प्लेयर है। निगर सुल्ताना सेकंड बेस्ट प्लेयर। उसके बाद आएंगी आप दिलारा अख्तर, आफ्टर that आएंगी शोराना अख्तर, रितु मोनी, नाहिदा अख्तर, मारूफा अख्तर, जहानारा आलम एंड सलमा खातून। ये इस टीम की प्रोबेबल इलेवन है जो कि एक्सपेक्टेड है कि ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। बेंच में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है और शायद जहाँ तक मेरा आइडिया है ना कि प्रोबेबल इलेवन मैंने गलत लिख दी है, एक प्लेयर मैंने गलत लिखा है टीम के अंदर और वो गलत प्लेयर है दिलारा अख्तर। यहाँ पे मोस्ट लाइकली दिलारा अख्तर नहीं खेलेगी और इनके जगह पे मतलब वही चीज़ है यार, मिस्टेकली मतलब मैंने एक मिस्टेक कर दिया, रुमाना अहमद को नहीं मेंशन किया जबकि वो खेलेगी। तो आप दिलारा अख्तर को हटाना, रुमाना अहमद यहाँ पे टीम में हंड्रेड एंड वन परसेंट खेलेगी, ठीक है। तो और रुमाना अहमद कैप्टनसी वाले पिक है यार, मतलब ये तो बहुत ही तगड़ी मिस्टेक हुई। बेंच में अगर आप देखोगे तो सलमा, सॉरी बेंच में तो काफ़ी प्लेयर है, लता मोंडल और शोबाना मोस्तारी काफ़ी प्लेयर है। इसमें फरगाना हक एक इंपॉर्टेंट है और एक रुमाना तो खेलेंगी ना, और तो इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, और एक फ़हीमा भी इंपॉर्टेंट है। पावर प्ले में आपको सलमा खातून और जहानारा आलम दिखेंगी। और वहीं पे अगर हम बात करते हैं डेथ ओवर्स की तो मारूफा अख्तर एंड जहानारा आलम। डेथ में जहानारा आलम का तो लगभग श्योर है और डेथ ओवर्स में ये जो मारूफा अख्तर है इनके पैलेस में आप लोगों को रुमाना अहमद भी दिख सकती है। हालांकि रुमाना मोस्ट लाइकली मिड में कंप्लीट करनी चाहिए ओवर्स को, बट मे बी जैसे मान के चलिए कि अगर नॉर्मल गेम चला कि इनके नॉर्मल बॉलर्स अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, देन ये बॉलिंग के लिए डेथ में भी आ सकती है। कुछ मैचेस में आई भी है, इसीलिए मैंने नाम लिया है। बाकी तो जो मैक्सिमम अभी रिसेंट के मैचेस हैं उनमें मारूफा अख्तर जहानारा आलम के साथ डेथ में आई थी, जो मैंने बता दिया आपको। यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ कि कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि चार चार ओवर करने की मतलब पॉसिबिलिटी रखते हैं, तो जैसे मैंने रुमाना को मेंशन नहीं किया, रुमाना चार ओवर करेंगी, ठीक है। जहानारा जो आलम है ये भी मोस्ट लाइकली चार ओवर करेंगी, सलमा खातून भी मोस्ट लाइकली चार ओवर करेंगी और उसी के अलावा नाहिदा अख्तर भी। अब बचे कितने, चार ओवर, उन चार ओवर में मारूफा अख्तर है और एक अगर आप देखोगे बस यही एक शोर शोराना अख्तर है, बट मोस्टली ये शायद एक दो ओवर ही करनी चाहिए शोराना तो। बाकी तो ये जो मतलब मारूफा है ये डेथ में आएगी तो एक दो ओवर ला सकती है। बाकी जहानारा आलम के ओवर नहीं कटेंगे, सलमा के भी नहीं कटेंगे, ना ही नाहिदा के और ना ही रुमाना के। इनकी ओवर कटने की सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है कि दो मान लो, एक तो ये कि ये फालतू का एक्सपेरिमेंट ना करे तब तो कट ही सकते हैं, तब तो कोई बोल ही नहीं सकता है, और दूसरा जो कि नॉर्मल है, अगर कोई बॉलर रन्स ज़्यादा खा जाता है, तो उस केस में ऑब्वियसली बात है और उसके कटेंगे ही कटेंगे, तो वो चीज़ है, ठीक है। पावर प्ले डेथ ऑलरेडी हो चुका है। एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन जो श्रीलंका टीम है इसकी अगर मैं बात करता हूँ तो हर्षिता माधवी एंड चमारी अटापट्टू ओपनिंग करेंगी। अटापट्टू लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की थी, ये बात आप ध्यान रखना, बट अब ये वाली टीम इतनी स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो अटापट्टू एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी, ठीक है। हाँ, यही अगर मैच ऑस्ट्रेलिया वुमेन से होता, इंग्लैंड वुमेन से होता, तो मैं अटापट्टू को ड्रॉप भी कर सकता था, क्योंकि अब ये तो बांग्लादेशी टीम से मैच है, तो भाई अट्टापट्टू को ड्रॉप करना एक बेवकूफ़ी होगी। वही अगर मैं बात करता हूँ वन डाउन की, तो विस्मी गुनारत्ने जो है आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए नजर आएंगी। वहीं पे सेकंड डाउन आप लोग को Nilakshi D sorry Anushka Sanjeewani, after that Nilakshi de Silva, Hema Kanchana, Kavisha Dilhari, Oshadi Ranasinghe and वहीं पे आपकी सगुंदिका कुमारी, इनोका रनावीरा एंड अचिनी कपासूरिया। ये इस टीम की प्रोबेबल इलेवन है और मोस्ट लाइकली वही चार ओवर जो लास्ट मैच में किए थे बॉलर्स ने, वही आपको देखने को मिलने चाहिए इस मैच के अंदर भी। यानी कि देखिए चार ओवर्स की अगर मैं बात करता हूँ, ओशादी के फिक्स है, इनोका रनावीरा के फिक्स है और सुगंधिका कुमारी के फिक्स है। अब बाकी के जैसे अमा कंचना, कविशा दिलहारी और अचिनी कपासूरिया, ये मिलके आठ ओवर्स करने वाली है। आफ्टर दैट हम बात करते हैं इनके बेंच की, तो सत मतलब बेंच में बात करने से मतलब ही नहीं है, क्योंकि मोस्ट लाइकली कोई भी नहीं खेलेगा, क्योंकि लास्ट मैच ही जीत के आ रहे हैं। अगर हारते ना तब भी टीम हालांकि चेंज ही नहीं करती, अब ये तो जीत के आ रही है, तो मुझे नहीं लगता है कि इनमें तो कोई चेंज होना चाहिए। बाकी जो होगा वो मैं आपको बता ही दूंगा। पावर प्ले में जो है ना Achini Kapasuria and Emma Kanchana opening करेंगी, मतलब पावर प्ले में बॉलिंग करेंगी। और वहीं अगर मैं बात करता हूँ डेथ ओवर्स की, तो डेथ ओवर्स में आपको इनोका रनावीरा और सुगंधिका कुमारी ये डेथ ओवर्स में देखने को मिलेगी। यहाँ हम बात करते हैं आ, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड और साथ ही रिसेंट फॉर्म की, तो देखिए दस मैच हुए टोटल दोनों टीमों के बीच, जिसमें छः मैच श्रीलंकन टीम जीती है और चार मैच जो है ना वो बांग्लादेशी टीम जीती है। अभी वैसे दोनों ही टीमें अच्छी है, लेकिन जहाँ तक मेरा आइडिया है ना तो श्रीलंका टीम इस मैच को जीतनी चाहिए, तो सिक्सटी परसेंट इसीलिए मैंने श्रीलंका के विनिंग चांसेस मेंशन किए हैं, ठीक है। रिसेंट फॉर्म की बात आती है, बांग्लादेशी टीम के लास्ट के तीनों मैचेस हार के आ रही है, और वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ श्रीलंकन टीम के, तो लास्ट के तीन में से दो विन और एक हार, ठीक है। आफ्टर दैट हम बात करते हैं डेमो टीम की। उससे पहले मैं एक बार फिर आपको बता दूं कि ये जस्ट डेमो टीम है, ठीक है। जो मेरी फाइनल टीम होगी ना वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप ज़रूर जाके ज्वाइन कर लेना। ये मेरी डेमो टीम रहने वाली है, इसमें भी मैंने एक मतलब मिस्टेक की है टीम बनाते हुए, और वो क्या है वो मैं अभी मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ। देखिए रुमाना अहमद कैप्टनसी मैंने इसलिए दी है क्योंकि इनसे बेस्ट कैप्टन कोई भी नहीं है, मैं सही लेवल की बात करूँ तो, क्योंकि आपको बैटिंग भी देगी साथ में बॉलिंग भी एक्सपेक्टेड है, चार ओवर देगी।
वीसी में देखिए अगर आप रिस्क ले सकते हो ना, या कैप्टनसी में ले लो रिस्क, और स्पेशली जब श्रीलंका टीम बॉलिंग, मैं आपको गेम प्लान समझाता हूँ। देखिए जब श्रीलंका बॉलिंग करेगी ना तो एक्सपेक्टेड चीज़ है कि इनके सारे बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। और मैं चाहता भी यही हूँ कि श्रीलंका की टीम बॉलिंग करे। अगर श्रीलंका बॉलिंग करेगी उस मैच, उस कंडीशन के अंदर ये मैच आपके लिए अच्छा है, क्योंकि जब वो बॉलिंग करेगी ना, सुगंधिका कुमारी हमारी टीम में होंगी, वहीं पे एक जो इनकी मतलब एक स्पिन बॉलर है कविशा दिलहारी, अगर आपने ध्यान दिया हो तो वो हमारी टीम में होगी, बहुत अच्छी टीम बन जाएगी, मतलब सिंपल सा यही है। और बाकी तो देखिए मतलब अगर बांग्लादेशी टीम बैटिंग करती है, बॉलिंग करती है सॉरी, मैच तो तब भी अच्छा है, लेकिन उस केस में दिक्कत ये है ना कि जैसे अभी सुगंधिका कुमारी हमारी टीम में नहीं है और अब वो भी अच्छी बॉलर है, विकेट टेकर है, तो वहाँ दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, एक बार फिर रिमाइंड करवा दूँ कि इन्वेस्टमेंट आप मतलब ज़्यादा तब करना जब श्रीलंका टीम बॉलिंग करे, और वहीं पे अगर वो बैटिंग करती है तो करना, बट उतना नहीं, मतलब उस केस में मैच थोड़ा सा ख़राब हो जाएगा। समझ में तो आपको आ ही गए होगा कि क्यों हो जाएगा, नहीं आया तो आप समझ लो कि आपकी टीम बेस्ट नहीं बनेगी, ठीक है। और इसमें मैंने जो मिस्टेक की है ना, वो मतलब टीम बना, मतलब टीम में एक प्लेयर गलत ले लिया है, और वो ये फरगाना हक को मतलब आप ड्रॉप कर देना, और इनको ड्रॉप करके आप लोग ये जो विस्मी गुनारत्न है ना उनको पिक कर लेना, या हर्षिता माधवी, इनमें से किसी को भी, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही बेस्ट हैं, ठीक है। और फरगाना अगर खेलती तो फिर फरगाना तो है ही बेस्ट। तो अभी फ़िलहाल टाइम में मेरी ये डेमो टीम है, बाकी जो चेंजेस होंगे वो मैं टेलीग्राम पे आपको बता ही दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक ज्वाइन कर लेना। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के।